विल्कुल भी परेशान मत हूँ बस डेट पर जाने से पहले ये ड्रामाज देखने यकीन करें आपकी पहली डेट ऐसी शानदार होगी कि आप हमें दुआएं देंगे तो वीडियो शुरू करने से पहले आप से दर्खास्त है कि हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर दें ताके हमारी आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे सुना चंदा यूट्यूब पर मजूद एक बेहतरीन ड्रामा है ये खुबसुरत सीरीज है धां कॉमेडी टाइमिंग बहुत ज़्यादा है कांदान के अफराग के दर्मियान दिखाए गए जज़बात और महबबत बहतरीन है ये इन पाकिस्तानी ड्रामों में से एक है जिसके पूरे इशिया में मदाहों की बड़ी तदाद है अरसल और अजिया के दर्मियान महबबत और नफरत का रिष्टा देखने में बहुत मज़ा आता है ये देखना बहुत जरूरी है और ये पाकिस्तान के बेतरीन ड्रामों में से एक है मरकजी के दार दो कजन्स अरसल और अजिया है इन दोनों का मिज़ाज एक दूसरे से बिलकुल मुक्तलिफ है और वो दोनों एक दूसरे को बिलकुल बरदाश नहीं करते दादा के आखरी खायश पूरी करने के लिए उन दोनों की मर्जी के खिलाफ गायवाले उनका निकाह कर देते हैं शादी की तैयारी ये रूच पर होती है, कार्ट छप जाते हैं और दोनों फैसला करते हैं कि दोनों मिल कर इस शादी को रोग देंगे अरसल और अजिया की इस वैसले से खांदान में लडाईयां शुरू हो जाती है ड्रामा सीरिल फितूर जियो टीवी का एक रुमैंटिक सीरिल है जिसमें दिलनशीन का अफेर अफेर से वो मुश्किल खुद को निकाल कर शादी को कबोल करना शादी को बचाने और निभाने की सर तोड और पुर्खलूस कोशिशें करना मसलसल ताबर तोड मुखालिफ अमलों की वज़े से तंग आकर मायूसी और जिद में अफेर की तरफ वापस लोटना और मुख्तलिफ एससात में घिर कर फिर से बेजारी और कश्मकश एक लड़की के जजबात और इनसे पैदा होने वाली मुख्किलात को इससे बहतर बयान नहीं किया जा सकता था वीबर्स को दिलनशीन से हमदर्दी है क्योंकि उससे सबने अकेला कर दिया था ऐसी लड़की को जो कुछ समझ में आएगा वो वही करेगी वो गलत कर रही है मगर फितरी रद्धियामल है कोई भी तो इसका भरुसा नहीं करता उसे गाइड नहीं करता महब्बत में जजबात ये ड्रामे का खास हिसा है लेकिन ये ड्रामा मेगा हिट थाबित हुआ दिवान की दिवान की ड्रामा फोर्स मेरीच पर मबनी ड्रामा है जो जियो टीवी पर दिखाया गया ड्रामे में वो टर्निंग पॉंट शॉक कर देने वाला है जब नगीन को मालूम होता है कि दलासल सुल्तान दुरानी नहीं उसे अगवा किया इसमें हीरो के तोर पर अमीर तरीन सुल्तान दुरानी जो के हकीकत में विलन बन जाता है तो एक कम हैसियर लड़की नगीन थपर मार देती है जबाल में सुल्तान दुरानी को घुसे में मुबतला कर देता है जिसका नुकसान नगीन को उठाना परता है सुल्टान तुरानी नगीन को महबत के जाल में फसा कर उस से मारे गए थपड का वद्ला लेने के लिए हर हद पार कर देता है जिसमें नगीन को अगवा करवाने से लेकर नगीन के बेहनोई को पैसों का लालच तक शामिल है ये ड्रामान लड़कियों के लिए एक सबक है जो महबत के जाल में फंस कर अपनी जिन्दगियां तबाह कर देती है जिसका नुकसान बाल में खुद और पूरे खांदान को उठाना पड़ता है और देगर कई मसाइल भी पैदा हो जाते हैं जिनमें लोगों के ताने और रिष्टेदारों के मजालम सरे फेरिस्थ हैं शेहजाद एक इप्रेसिव स्टोरी है ये मेरा अहमत की तखलीक है इनकी बेश्टर तहरीरों का खासा इश्क हकीकी होता है शेहरजाद की कहानी खाबों के दुनिया में रहने और जाकती आँखों से सपने देखने वाली एक लड़की फलक के गिर्ट घूंटी है वो खुबसूरत होने के साथ साथ अमीर वालिदैन की इकलोती उलाद है पाइनान से बेंतहा लगाओ रखने वाली ये लगकी एक दिन यूही अपने ख्याली हीरो का मजस्मा तराश बैटी है और फिर हकीकी जिन्दगी में उसकी तलाश के लिए निकल खड़ी होती है इसी तोरान में उसकी मुलाकात सिल्मान से हो जाती है फलक को लगता है जैसे ये वही शक्स है जिसका उसने मुझस्मा तराशा था और जो उसकी दिल के नहा खानों में बसता है वो सल्मान को तूट कर चाहने लगती है सल्मान फलक के दिल में अपने लिए निरम गोशा महसूस करता है मगर वो उसे अपनाने के लिए पूरी तरहां अमादा नहीं उसकी कुछ मजबूरियां भी है और उसे ये ख़चा भी है कि मुम्किन है कि वो फलक को वो महबत कभी न दे सकेगा जिसकी उसे तलाश है वो उसे छोड़ देता है तब फलक को अल्ला की हकी की महबत की जरूरत पड़ती है ड्रामा सीरिल मौसम शुरू में तो बहुत रूमैंटिक था लेकिन फिर रफता रफता सैड होता गया और वीवर्स को उदास कर गया इसकी कहानी के मरकज करदार मतवस तबके से तालूर करक्षने वाली दो सहेलिया शाजिया और समन है जो आपस में कजन्स भी है लेकिन उनकी दोस्ती और रिष्टेदारी आशिर से मुलाकात के बाद इमतिहान में बदल जाती है आशिर अमीर होने के साथ साथ पुरकषिश भी है पहले ही मुलाकात में वा समन को दिल दे बैठता है कहानी इस वक्त एक नया मूर लेती है जब शाजिया फैसल से शादी करने से इंकार कर देती है और समन को उसे जबरदस्ती शादी करने के लिए मजबूर किया जाता है ड्रामा से ये बंटी आई लव यू एक रुमैंटिक और स्टूडियो स्टोरी है ये कहानी एक नूमर लड़की दानिया के गिड़ गुमती है दानिया भी 19 साल की थी कि उसके शादी कर दी जाती है वो भी बुड़े शख्स महताब पटेल से जो बहुती दोलत बंद है कहानी कुछ आगे बढ़ती ही है कि महताब का इंतकाल हो जाता है महताब की मौत के बाद उसकी जायदात का बड़ा हिसा दानिया के नाम मुंतकिल हो जाता है इसी दुरान दानिया को एक लड़का बंटी पसंदा जाता है मगर बंटी दानिया की बज़ाए दूसरी लड़किया में दल्चस्पी लेता है दानिया बंटी को केस किस तरहा अपनी महबब का एसास दिलाती है यही इस कहानी का ताना बाना है ज्रामे की कास्ट में शामिल है सबागमर नमान हभीब, महमूद अक्तर, महरबानो, रजाज़ादी, खाजासलीम और तारिक जमिल इस ज्रामे को जरूर देखिएगा ड्रामा सीरिल चुराहा जो जीओ पर ऑनियर हुआ है, ये ऑनियर होने से पहले ये कॉलिजिज वगरा में बहुत मकबूल हो गया था ड्रामा सीरिल चुराहा में मिकाल जल्फिकार और मदिहा इमाम एक साथ नज़र आ रहे हैं फुराहा के इन्वान से तखली की गई इस कहाने को एडिसन इज्रीस वसी ने अपने कलम से तराशा है जिबकि दिलकश अक्सबंदी के साथ किरदारों को एसन तालिश की हिदायाद ने जिला बखशी है इस ड्रामे की अबतदा एक ऐसे घर से होती है जहां घर के मकीनों को मर्द का साहिबान मैसर नहीं बाहिर के फजा से लाइल्म घर की चार देवानी में बेवा मां और फुपी की कुल काइना डिजी जल के पुर्फरेव जाल में अपनी साथगी में कैसे उलचती चली जाएगी ड्रामे की मर्कजी करदारों में मिकाल जुल्फिकार, मदीह इमाम, पुश्रांसारी, पेरोस अब्सवारी, असरच सिदीगी, सबाह हमीर, शबीर जान, आशागुल और अरिशा रजी खान शामिल है ड्रामे में दिखाया गया है कि शहीर एक बहुत अमीर आदमी है वो क्लास जो बगए सिक्योर्टी गाल्स के अपनी अकेली गारी में नहीं निकल सकता शहीर अधेर अम्री की तरफ जा रहा है और उसकी दादी जिन्होंने उसे उसके वालिदین की वफात के बाद पाला है वो चाती हैं कि अब वो किसी लड़की को पसंद कर ले और शादी कर ले लेकिन शहीर साब जैसे मर्द को शादी में क्या दिल्चस्पी हो सकती थी लहाज़ वो टालता रहा शहीर ड्रामा दरार का असल करतार है जिसे हीरो या विलम तो नहीं कह सकते मतलब परस्त और मोका परस्त समाच का इस ताहरा कहना मुनासिब होगा वो मचबूर लड़कियों के खाब खरीबता है गरीब लड़कियों के शाही खाबों की बोली लगाता है और उनको खाब नगर तक लाता है और पी जाता है इसी सारी करदार साजी में रहा जो एक मिनर क्लास की लड़की है और एक इंशॉरंस कमपनी में काम करती है ने जित तफाकाते जिंदगी के बाइस हो शही जैसे शाते से टुकरा जाती है इमोशनल ड्रामा से यह वबाल को यूँ तो बहुत बजीराई मिल रही है लेकिन ड्रामे में लड़कियों के हवाले से इस मकसूद सोच को प्रमोट किया गया है आजकल के लड़किया अपनी खायशात को पूरा करना चाहती है अगर जाईज नजाईज के तसवरार क्लियर ना हो तो मसाहिल पैदा हो जाते हैं लड़कियों को शाओर होना चाहिए ड्रामे में अनम का केदार साराखान ने निभाया है जिसका तालुग एक मिडर क्लास खराने से है अनम को जिन्दगी से बरपूर एक ऐसी लड़की दिखाया गया है जिसके कुछ खाब है और वो हर क्यमत पर अपनी खायशात को पूरा करना चाहती है अनम शातीर चला अकमकार नहीं है बस खायशात के हाथों मारी हुई है वो अच्छी जिन्दगी गुजारना चाहती है अमीर लड़कियों से दोस्ती करती है गरीबों को मुह नहीं लगाती लेकिन ये लड़की अपनी ताई के हाथों ट्रैप हो जाती है ये तो कुदरती बात है कि जो चीज़ इंसान के पास ना हो वो उसकी खाहिश करता है मिड़क्लास और लोई मिड़क्लास के लड़कियां अमीर लड़कियों के मुबाइल और इनकी अच्छी ड्रेसिंग से मतासिर होती है एर वाई डिजिचल का ड्रामा सीरियल प्यार दिवानगी है बेस्ट विवर चॉइस सीरियल है ड्रामे में समी खान, निला मुनीर, शुज़ा, असद, मतीन, गुलेराना और देगर अदाकार मरकजी के दार निभा रहे हैं निला मुनीर, शुज़ा, असद, से महबत करती हैं और अपनी फुपो और बेहन की मखालिपत के बावजूद वो इससे मिलना नहीं छोड़ती और मिलने का कोई ना कोई बहाना निकाल ही लेती है जैसे एक सीन में निला मुनीर कॉली जा रही होती है लेकिन उनकी बहन उन्य शुज़ा के साथ जाने से मना कर देती है और कहती है कि तुम्हें मेरे साथ ही चलना होगा उधर शुज़ा मोटर साइकल पर खड़े निलं का इंदिजार कर रहे होते हैं शुजा को यूं करे देखकर नीला मुरीर अपनी चपल तोड़कर बहाना बनाती है और बेहन से कहती है कि मैं दूसरी चपल पहन कर आती हूँ और दूर जाकर खड़ी हो जाती है कि बेहन चली जाए तो वो शुजा के साथ जा सकें यानि एश्क को मकमल तोर पर इंधा दिख में मकबूल है तो ये था हमारा आज का काउंट डाउन मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ अपना फीड़बेक देना बिलकुल मत भूलेगा अल्ला हाफिस